यह क्या है अक्षू अपना कबरा साफ किया करो तुझे कितनी बार कहा है अपनी किताबे ठीक से रखा कर और यह क्या तेरी बैक भी इधर ही पड़ी है अक्षू यह हमारी बचपन की तस्वीरे तुमने अब तक संभाल के रखी है याद है बचपन में हम कितनी शरारत करते थे और डाट भी उतनी खाते थे दित्या यह किस से बाते कर रहे हो अरे आ गई तुम मेरे और अक्षू के लिए बढ़ी ऐसी अधरक डाल के चाय बनाव और उसके साथ पकोड़े हो न तो और मजा जाएगा क्यों अक्षू तुम रुको मैं आए दो मिनिट में अक्षू अरे मा तुम समझती क्यों नहीं मेरा उदर जाना जरूरी है मैं अगर नहीं जाओंगा तुम फिल्म की शूटिंग कौन करेगा देखो लोग बुला रहे पागल हो गय केतू किस फिल्म के शूटिंग के बाद कर रहा है तेरा कामिरा यह तक के तेरी सारी कहानिया भी जोड़ी हो गई है क्या शूटिंग करेगा कैसे करेगा बच्चा मेरी बात सुन तुझे कहीं नहीं जाना है ऐसा कुछ नहीं है अरे इसका तो रोज का ना टक है अपनी तो जिन्दगी बरबात कर दी अब हमारी भी जिन्दगी बरबात करने पे तुला है सोजाओ सब अच्छा हुआ तुम इस वक्त आ गए अभी सब सो रहे हैं अभी कोई नहीं रोके गहा में मुंबई जाकर देखो क्या मस्त फिल्म बनेगी आ नहीं देखो क्या मस्त प्रिर्टेश्गन आप टोड़का है बीज़ कि बया इसने में कि आपाई जा प्रिर क्रड़का हुआ है प्रतिक यार, प्रतिक यार, प्रतिक यार, तुम दोनो अपने अपने घर जा रहे हो? ये सर, आपने मुझे रास्ते से उठाये, और मेरा येलाज किया, आपने बहुत कुछ किया है मेरे लिए, थैंक यू सो मच सर, फर एवरिटिंग, अरे, ये तो मेरा काम भी है, प्रतिक, आधित्य, कल तुम दोनों बाहर की दुनिया में चाहोगे, अपनी अपनी जिन्दगी जीने लगोगे, हाँ, कभी-कभी वो लग आएंगे, ये सारे ब्रहम तुम्हें फिर से होंगे, लेकिन ये तुम पर है, तुम्हें नॉर्मल जिन्दगी जीनी है, याद रखना, समझ रहे हो ना, मैं क्या कह रहा हूँ, ये सर, अधित्य, हाँ, आया, आया, क्या प्रतिक, तुम खुशने लग रहे हो, सर, आधित्य तो अपने घर जाएगा, अपने परिवार के पास, लेकिन मैं कहा जाओंगा, मेरी फैमिली मुझे एकसेप्ट नहीं करेगी, ये समझ के, कि मैं, मैं अलग हूँ, लोग मुझे पागल कहेंगे, सर, इधर मुझे इतने अच्छे दोस्त मिले, कि वो मेरी फैमिली बन गए, लेकिन बाहर, बाहर में कहा जाओंगा, सर, क्या करूंगा, डोंट वरी प्रतिक, मेरा एक दोस्त है, वो इंडस्री में डायरेक्टर है, मैं तुम्हारी उससे बात करवा दूंगा, वो तुम्हे कुछ न कुछ काम जरूर दे दे थांक यू सो मुअच सर, है लो सर grounded, मैम मैं GRE पिता अदित्य शर्मा की पत्मी पलीज बड़ेश यह अब दोस्त हूँ, मैं अभी अदित्य को बुलाता हू, अदित्य को बुलाओ को बुला, प्रतिक, हाई सर, वी हाव गट सम्थिंग एक प्रतिक प्लीज ओ, थैंक यू तुम रुको, मैं अपनी बैग लेक आता हूँ एक बात पहू यह शर सर, देखिये, यह जो पोधा है, इसको अगर अच्छा एंवार्मेंट मिले, अच्छा खाद, अच्छी जमीन, अच्छा पानी मिले, तो ही यह आगे अच्छा बढ़ सकता है, और हमें अच्छा फॉल मिल सकता है अगर इसे यह सब नहीं मिला, तो यह मर जाएगा आप समझ रही है न, मैं क्या कह रहा हूँ जी सर, डोंट वरी, मैं अधित्य का खयाल रखूंगी चलो बाई प्रतिक बाई, टेक क्या है, यह सर जी सर नहीं मिला उना खूंगी जी सर, बाई नहीं मिला दो जाएगा जह लिएे यहीं मिला बाई मिला दो बड़ कर दो प्रतिक अजोशी अच्छा फव्ड़्य मिला अजोशी है जी समय है प्रच्छ। कर दो कर दो